फरसा बेयरिंग्स, आपका वर्कशॉप वाला दोस्त। व्हील एंड किट असेंबली और डिसअसेंबली। हेलो, मैं हूँ कार्लोस, फरसा का एक विशेषज्ञ टेक्नीशियन। आज हम व्हील एंड हब को खोलेंगे और जोड़ेंगे, जैसा कि हमारे यहाँ होता है। दोनों कामों के लिए हम अपना फरसा बेयरिंग टूल किट इस्तेमाल में लाएँगे। इस खास टूल किट वाले बक्से से हम फ्रंट एक्सेल और रियल एक्सेल दोनों को अलग करेंगे और जोड़ेंगे भी। अब प्रेस में जाकर और इन उपकरणों के सहारे हम हब पर लगे बेयरिंग को खोलेंगे और नए बेयरिंग को लगाएँगे। अलग करने का काम शुरू करने के लिए हमें इन सही उपकरणों की जरूरत पड़ेगी। क्लिप निकालने वाले प्लायर्स, फ्रंट एक्सेल बेयरिंग को निकालने वाला एक खास प्लेट। डिसअसेंबली शुरू करने के लिए सबसे पहले आउटबोर्ड साइड से सर्क्लिप को निकाला जाता है। अब हब को घुमाएँगे और प्रेस में जाकर इनबोर्ड साइड की ओर से पूरे बेयरिंग को निकालेंगे। जब हम प्लेट को रखते हैं तो हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि ये बीचों बीच हो, नहीं तो हमसे ये बिगड़ भी सकता है। बेयरिंग को हटाने के बाद हम बुशिंग को पलट देंगे। अब हम नए बेयरिंग को लगाने का काम कर सकते हैं। असेंबली के लिए हमें चाहिए बेयरिंग का सही इंस्टॉलेशन प्लेट हब पर हो और नीचे दिए गए उपकरण प्लायर, पेचकश, हथौड़ा। हमने बॉक्स में और स्टिकर पर कुछ जरूरी निर्देश दिए हैं। इंस्टॉलेशन शुरू करने से पहले इन्हें ध्यान से पढ़ें। ये दोनों सुझाव आपके काम आएँगे। हमें हब की साफ सफाई और इसकी स्थिति की भी जाँच करनी चाहिए। चलिए प्लेट का इस्तेमाल करते हुए बेयरिंग को वापस लगाया जाए। हब को लगाते हुए यह ध्यान रखना चाहिए कि प्रेस का सपोर्ट बेयरिंग होल के लिए कोई बाधा ना बने। अगर ऐसा होता है तो ये पूरी तरह नीचे दबाव नहीं दे पाएगा। हब लगाते समय हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आउटबोर्ड साइड ऊपर की ओर हो। एक बार इसकी जाँच हो जाए तो हम प्लेट को होल की ओर रख देंगे, जिसे खास तौर से सील को होने वाले नुकसान से बचाने के लिए डिजाइन किया गया है। असेंबली को सही जगह पर पहुँचाने के लिए हम पुश बार को इस्तेमाल करेंगे। ये आपको किसी भी फरसा बेयरिंग टूल किट में मिल जाएगा। हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हब हमेशा बीचों बीच रहे, तभी हम प्रेस से दबाव डाल पाएँगे। प्रेशर पंच बताएगा कि हब अपनी जगह पर लग गया है। इस बार इस हिस्से की स्थापित हो जाने के बाद हम इसकी जाँच करने टेबल पर वापस लौटेंगे। हमें यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि बेयरिंग सही से बैठा है और सील को नुकसान नहीं पहुँचा है। ये बिल्कुल सही है।
फिर प्लायर्स का इस्तेमाल करके हम क्लिप को निकालेंगे। ये ठीक से लगा है, ये पता करने के लिए हम इसे हल्के हाथों ठोकेंगे। क्लिप अपनी जगह घूमने लायक होना चाहिए, बिना वहां से निकाले। तभी हम समझेंगे कि इंस्टॉलेशन सही से हुआ है। उम्मीद है कि इन सुझावों से आपको आसानी हुई होगी। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं। आपका काम आसान बनाना हमारे लिए बेहद जरूरी है। फरसा बेयरिंग्स, आपका वर्कशॉप वाला दोस्त।